बहुत से बच्चों को आपने देखा होगा शाम को घर पे खाना खा खाया और उसके बाद पनवाड़ी की दुकान पे या टहलने के लिए घर से कहते हैं पंद्रह बीस मिनट घूम के आता हूँ। दरअसल दोस्तों इसमें बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जो पनवाड़ी की दुकान पे या कहीं ऐसी दुकान पे जहाँ गांजे की सिगरेट मिलती है वहाँ जाते हैं और गांजा खींच करके आते हैं। रेगुलरली अगर कोई व्यक्ति जा रहा है तो थोड़ा सा बच्चा जा रहा है तो ध्यान रखने की ज़रूरत है। जीवन में उद्देश्य नाम की कोई चीज़ नहीं रहती, कोई किसी तरह का मोटिवेशन नहीं रहता कि लाइफ में क्या करना है, कैसे करना है। इसी चीज़ को कहते हैं दोस्तों ए मोटिवेशनल सिंड्रोम, कि ये एक तरह का नशा है जो हमारे मानसिक स्वास्थ्य को ख़राब करता है। इससे कई बार तो लोग पागल भी हो जाते हैं या कई बार लोग ए मोटिवेशनल सिंड्रोम के शिकार हो जाते हैं, कई बार लोग डिप्रेशन में चले जाते हैं। आपको आगाह करना मेरा फ़र्ज बनता है। हो सकता है आपको एक बार दो बार ये गुड ट्रिप पर लेके जाए गांजा, अच्छा लगे, लेकिन लेटर ऑन लंबे समय तक लेने से आपको ए मोटिवेशन सिंड्रोम की तरफ भी ले जा सकता है, या कभी-कभी Cannabis इंड्यूस्ड साइकोसिस जिसमें मैनिक फीचर्स भी आते हैं, कभी डिप्रेसिव फीचर्स भी आते हैं, साइकोटिक सिम्टम्स भी आते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Anant Rathi, मनोचिकित्सक एवं नशा मुक्ति विशेषज्ञ, बीकानेर राजस्थान से। दोस्तों, जो नशे के खिलाफ हमारी मुहिम चल रही थी उसमें आज हम जो एक वीडियो लेके आए हैं वो है गांजा या चरस के बारे में। इसके बारे में मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि बहुत से लोग होते हैं जो इसका लगातार सेवन करते हैं, बहुत लंबे समय तक सेवन करते हैं, तो उससे उनको क्या नुकसान होने लगता है। दोस्तों, आपने एक शब्द तो सुना होगा कि फलाना आदमी तो चरसी हो गया या वो व्यक्ति तो गांजेड़ी हो गया या भांगेड़ी हो गया। ये एक कॉमन जो टर्म है सुनने को मिलती है कि चरसी है साला ये, तो इन लोगों के लिए यूज किया जाता है जो लंबे समय से चरस या गांजा या भांग का सेवन कर रहे होते हैं और वो सोसाइटी में बस नशा करने के लिए जैसे आए हों और कोई काम नहीं करते, नशा करते हैं और पड़े रहते हैं। उन लोगों के लिए ये टर्म यूज होती है, गांजेड़ी या चरसी आदमी। तो दोस्तों, इस स्थिति तक व्यक्ति पहुंचता कैसे है उसकी स्टोरी आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। जैसे कोई बच्चा होता है, स्टूडेंट होता है, जब वो 12 साल 15 साल का होता है तो वो आ, अपनी लाइफ के लिए फ्यूचर में सोचने लगता है कि मुझे आगे की ज़िंदगी मेरी कैसी चाहिए, मेरी ज़िंदगी आगे की बहुत आरामदायक होनी चाहिए, मेरे पास सारी सुख सुविधाएं होनी चाहिए, मेरे पास खूब सारा पैसा होना चाहिए, मैं खूब एंजॉय करूं लाइफ को, बहुत आनंदित हो मेरी ज़िंदगी और आराम से रह सकूं, मैं खूब घूमूं फिरूं, मज़े करूं। तो ऐसा सब कैसे पॉसिबल होगा कि जब मैं अब बहुत अभी बहुत ज़्यादा मेहनत कर लूँ, मैं अभी खूब बहुत सारा पढ़ता हूँ, अच्छे मार्क्स लाता हूँ, टॉप करता हूँ और फिर कोई कंपटीशन एग्ज़ाम देता हूँ और अच्छी नौकरी लगता हूँ, या कोई अपना बिजनेस शुरू करता हूँ और उसमें खूब सारे पैसे कमाता हूँ, फिर उसके बाद अपनी फैमिली बनाता हूँ, अपना बैंक बैलेंस, घर, बंगला, गाड़ी, इस तरह सारी सुख सुविधाएं इकट्ठी करूँगा और उसके बाद मज़े ही मज़े करूँगा, ऐश ही ऐश मेरी तो लाइफ के अंदर। इस तरह वो अपनी लाइफ की प्लानिंग करना शुरू करता है। तो वो उसके लिए बहुत जी तोड़ मेहनत करना चालू करता है। लेकिन क्या होता है कि बीच में ही उसका कोई एक दोस्त किसी दिन आ जाता है और वो उसे एक गांजे की सिगरेट पीने के लिए दे देता है कि तू एक बार ये पी कर देख, तू बहुत ज़्यादा टेंशन में लग रहा है, तू इतना पढ़ाई में इतना क्यों मेहनत कर रहा है, ज़िंदगी को नहीं जी रहा अच्छे से, ऐश नहीं कर रहा, ये एक बार खींच के देख, तेरे को पता चलेगा कि ज़िंदगी क्या होती है। तो वो भी कौतूहलवश या पीयर प्रेशर में, दोस्त के दबाव में उसको एक बार खींचता है। एक बार खींचते ही जब वो Cannabis है, जो गांजा है, वो उसको एक कभी गुड ट्रिप पे ले जाता है, उसे बहुत ज़्यादा आनंद की अनुभूति होती है, उसे लगता है आहा क्या मज़ा आ गया है। तो वो उसे लगता है यार ये मज़ा जो मेरे को एक गांजे की सिगरेट पीने से ही आ सकता है, तो मैं इतनी मेहनत करूँ ही क्यों, मैं क्यों पढ़ाई करूँ, क्यों मैं नौकरी करूँ, क्यों मैं अपना बिजनेस करूँ, क्यों भागूं दौड़ूं, सीधा एक गांजा की सिगरेट पी और जो मज़ा मेरे को बाद में मिलना था वो अभी का अभी हाथों हाथ ले लिया। तो ऐसा उसको एक बार फीलिंग वो गांजे की सिगरेट से आती है। तो फिर क्या करता है वो, वो उसको गांजे की सिगरेट को रेगुलरली लेना शुरू कर देता है। बहुत से बच्चों को आपने देखा होगा शाम को घर पे खाना खा, खाया और उसके बाद पनवाड़ी की दुकान पे या टहलने के लिए घर से कहते हैं पंद्रह बीस मिनट घूम के आता हूँ। दरअसल दोस्तों इसमें बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जो पनवाड़ी की दुकान पे या कहीं ऐसी दुकान पे जहाँ गांजे की सिगरेट मिलती है वहाँ जाते हैं और गांजा खींच करके आते हैं। रेगुलरली अगर कोई व्यक्ति जा रहा है तो थोड़ा सा बच्चा जा रहा है तो ध्यान रखने की ज़रूरत है। कैसे हम पहचानें कि किसी बच्चे में कोई नशा तो नहीं कर रहा है, क्या लक्षण हो सकते हैं, इस बारे में मैंने एक वीडियो बनाया है, आप मेरे चैनल से उस वीडियो को देख करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों जब वो जो है गांजा पी लेता है एक बार और उसे बहुत ज़्यादा आनंद की अनुभूति होती है, तो बार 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 उसी गांजे को पीने की उसकी इच्छा होती है, तो बार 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 उसको आनंद या मज़े की अनुभूति होती रहती है। तो अब उसे लगता है कि मुझे मेहनत करनी ही क्यों है, मेरे को तो गांजा पीना है, मज़ा लेना है लाइफ के अंदर। उसकी लाइफ में और कोई दूसरा उद्देश्य रह ही नहीं जाता, बस गांजा पियो और पड़े रहो, गांजा पियो उठो पड़े रहो, उठो गांजा पियो पड़े रहो। कोई जीवन में उद्देश्य नहीं, कोई काम नहीं, कोई पढ़ाई नहीं, कोई मेहनत नहीं, कोई परिवार वालों से सरोकार नहीं, सिर्फ और सिर्फ एक ही जुगाड़ में लगे रहना कि जब होश आएगा गांजा कैसे लाना है, पीना है और उसके बाद वापस आनंदित होकर के ऐसे पड़ जाना है। जीवन में उद्देश्य नाम की कोई चीज़ नहीं रहती, कोई किसी तरह का मोटिवेशन नहीं रहता कि लाइफ में क्या करना है, कैसे करना है। इसी चीज़ को कहते हैं दोस्तों ए मोटिवेशनल सिंड्रोम, जहां जीवन का कोई मोटिवेशन, कोई उद्देश्य नहीं रहा, बस नशा किया, पड़ गए, सो गए, उठे, नशे का जुगाड़ किया, नशा किया, पड़ गए। तो इन्हीं लोगों को दोस्तों गांजेड़ी या चरसी लोग कहते हैं। दोस्तों, मैंने जितनी भी बार भांग या गाजे गांजे के अगेंस्ट, इसके विरुद्ध कोई वीडियो बनाया है कि ये एक तरह का नशा है जो हमारे मानसिक स्वास्थ्य को ख़राब करता है, इससे कई बार तो लोग पागल भी हो जाते हैं या कई बार लोग ए मोटिवेशनल सिंड्रोम के शिकार हो जाते हैं, कई बार लोग डिप्रेशन में चले जाते हैं। तो तब तब इन वीडियो के नीचे मेरे को लोगों ने गालियाँ ही दी है और इतने बुरे बुरे कमेंट्स किए हैं कि ये तो जड़ी बूटी है, ये तो भोलेनाथ का प्रसाद है और तूने कभी खुद ने पिया नहीं क्या, कभी गांजा पी करके देख फिर तू ये सब कुछ भूल जाएगा, ऐसा कभी नहीं बोलेगा। दोस्तों, मैंने गांजा कभी पिया तो नहीं है, लेकिन जिन्होंने गांजा पिया है उनकी बुरी स्थिति को मैंने ज़रूर देखा है और आप सबसे ज़्यादा देखा है, इसीलिए आपको आगाह करना मेरा फ़र्ज़ बनता है। हो सकता है आपको एक बार दो बार ये गुड ट्रिप पर लेके जाए गांजा, अच्छा लगे, लेकिन लेटर ऑन लंबे समय तक लेने से आपको ए मोटिवेशन सिंड्रोम की तरफ भी ले जा सकता है, या कभी-कभी Cannabis इंड्यूस्ड साइकोसिस जिसमें मैनिक फीचर्स भी आते हैं, कभी डिप्रेसिव फीचर्स भी आते हैं, साइकोटिक सिम्टम्स भी आते हैं, जीवन में बिल्कुल ही सुस्त, निढाल, उदास ऐसा भी हो जाता है व्यक्ति, तो उसकी Mental Health पे बुरी तरह से इफेक्ट पड़ता है, जीवन के कई साल खराब हो जाते हैं। ऐसे लोग भी मैंने देखे हैं। हो सकता है जो इसका फेवर कर रहे हैं उन्होंने ऐसे लोग देखे नहीं हैं, या देखे भी हैं तो भी अपनी आंख मूंद रखी है क्योंकि वो अभी तक गुड ट्रिप पे ही गए हैं, उनको कोई इसका अभी तक दुष्प्रभाव नहीं आया है। लेकिन जिस दिन आएगा उस दिन वो भी मेरे साथ मेरी पक्ष में खड़े हो जाएंगे कि हाँ, गांजा मानसिक तौर पे व्यक्ति को कमज़ोर या बीमार बनाता है। तो आपसे हाथ जोड़कर मेरी गुजारिश है, कभी भी इस तरीके का नशे का उपयोग नहीं करें। आनंद लेने के, मस्ती लेने के, एंजॉय करने के जीवन में हजार साधन हैं। कोई व्यक्ति आइसक्रीम खाने से भी खुश हो सकता है, कोई व्यक्ति म्यूजिक सुन के खुश हो सकता है, कोई व्यक्ति डांस करके खुश हो सकता है, कोई व्यक्ति फिल्म देख के खुश हो सकता है। खुशी की सबके लिए अपनी अपनी परिभाषा है। आप अपनी खुशी की परिभाषा निकालिए और उससे एंजॉय कीजिए, ना कि किसी भी प्रकार के नशे से। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को फॉरवर्ड कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसकी जानकारी पहुंचाई जा सके। जय हिंद, जय भारत।